साथ मैं मिलके शुरू करते हैं जिन्दगी की दूसरे इनिंग डॉनल्ड ट्रम्प अन्विलीवेबल मतलब यार मतलब ना मैं क्यों हस रहा हूँ मैं मुझे समझ नहीं रहा है मैं वीडियो की शुरुवात कैसे करूँ अब आप बोलोगे रहे क्या बात है आज तो आपका दिन है आज आपको खुश होना चाहिए लेकिन मैं इस वजह से खुश नहीं हो रहा हूँ आप समझिए कि यही ताइम प्रेजिडेंट बना था इन फैक्ट माना जाता था कि डॉनल्ड ट्रम्प वो व सबसे एग्रेसिव था बिटकोईन के अगेंस था जब उसका लास्ट टाइम जो प्रेजिडेंट बना था और कुछी साल बीते और आज बिटकोईन की वजह से वो प्रेजिडेंट देखो mainstream media इस बात को कभी acknowledge नहीं करेगा और mainstream media ने तो कमला हरिस को जिता भी दिया था जितने भी news channels है और वहाँ पर लेकिन वो कभी इस बात को acknowledge नहीं करेंगे कि Donald Trump जो है वो सिर्फ और सिर्फ Bitcoin की वज़े से जीता है आप चाहिए इस बात को मानो ना मानो मैं थोड़े से numbers भी पता देता हूँ पुरी दुनिया में साड़े 500 million users है crypto के और साड़े 500 million में से करीब 200 million के आसपास है जिन्होंने life में कभी एक बारी मेटा मास्क वॉलेट या ट्रस्ट वॉलेट से यह ब्लॉक्चेन के साथ इंट्रेक्ट किया है देखो साड़े 500 million में तो वह लोग है जिन्होंने crypto खरीदा है बट एक्शल में यूजर है वो लो 40% अब इसमें जो इसको नंबर में बोलो तो करीब 90 million के आसपास है अब आप सोचो कि 500 500 million total crypto user है पूरी दुनिया में और उसमें से 90 million जो है वो अमेरिका में अब यह जो 90 million है अगर एक शक्स जो है वो जाता है और बोलता है कि वो crypto are also कि और दरौनल्ड तरंफ कि याद दिलाँगा कि अपने भाशनों में या प्वड्लिक अपेरेंस में उसने क्रिप्टो के लिए क्लिया बोल लोगे वैपने की रिलंए करीे करी लिया ना तो बिल्कुल है कि इस बार जो जो सबसे बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर था वो साफ तोर्प से बिटकॉइन था क्रिप्टो था और आप यकीन नहीं मानोगी कि जितनी भी डॉनल्ड ट्रम्प ने क्योंकि धुआधार उसने कैम्पेंग करी है पैसा उसके पास भी बहुत है लेकिन फिर दोनल्ड ट्रम्प को सिर्फ एक एक सारपी था रिपल फार्णेशन था जिसने कमला हरेस को डोनेट किया बाकी जितनी भी क्रिप्टो कंपनीज थी चाहे वो कॉइन बेस था जैमिना ही था उन सब ने जो है वह डोनेट किया था डॉनल्ड ट्रम और यह बहुत ही जाद हिस आज के बाद बनलब आज यह इतना हिस्टॉरिक डे के आज के बाद दुनिया में कहीं पर भी एलेक्शन होंगे आप यह मान के चलो कि बिना बिटकोइन को सपोर्ट किये बिना क्रिप्टो की बात किये अब कोई भी प्रेजिडेंट कोई भी प्राइम मिनिस्टर किसी भी आज देश का जीत नहीं सकता यह ख्लेर हो गया है अभी आप आपको दिखेगा कि अमेरिका में जो डॉनल्ड ट्रम्प ने करा उसकी जीत की जो सक्सेस देखके अब कहीं पर भी चाहे वह योरोप के अंदर को इलेक्शन हो रहा हो चाहे वह एशिया के अंदर के इलेक्शन होना जहां पर भी डेमोक्राटिक तरीके से एलेक्शन होते हैं वहां पर आप देखोगे कि क्रिप्टो की बात किया बगएर अब कोई भी प्रेज़ेंट या प्राइम मिनिस्टर जीत नहीं सकता यह गैरेंटी हो गई है अब डॉनल्ड ट्रम्प ने बहुत सारे वादे कि जो यूएस का 35 ट्रिलियन जो डेट उसको भी वो पैउफ कर सकता है बिट कोई से डॉनल्ड ट्रम ने बिटकोइन को अगर हम रिजर्व एसेट के बात करें तो गोल्ड है फॉरन एक्षेंज रिजर्व यह कहीं न कहीं यह स्ट्रेंथ देते हैं एकॉनमी को इन केस ऑफ सब्सक्राइब करता है तो अमेरिका के पास 8000 टन से उपर गोल्ड है तो अमेरिका के पास एक स्ट्रेंथ वो ड्राइब करता है कि उसके पास गोल्ड है उसके पास एसेट से तो सिमिलर्ली अगर किसी देश के पास बहुत जादा गोल्ड होता है फॉरन एक्षेंज रिजर्व तो उसको डॉनल्ड ट्रम ने बोला कि मैं बिटकोइन को स्ट्राटेजिक रिजर्व एसेट का दरजा देने कि बात की ती तो अगर वो हो जाता है तो सोचो अगर थोड़ी सी भी आलोकेशन बिटकोइन के इंदर हो जाती तो आप सोचो क्या बिटकोइन के पर इसका इंपक् incluso ओग तो अप अपनी ट्रेजरी में इंक्लूट करने की बात नहीं करेगा क्योंकि अल्टिमेटली पूरी दुनिया डॉलर को होल्ड करती है और अगर डॉलर की बैकिंग बिटकोईन से आएगी तो आप सोचो क्या होगा तो यह बहुत इंपॉर्टन न्यूस है एक और फोरम में डॉलर ट् जो डॉलर को असली दिन जब आफिस को जॉइन करेगा अब देखने वाली बात है कि बड़ी बात बोली ती कि यहां चार दिन के अंदर भी गैरी कीशियर को चैर्क्राइब यह जोब ढूंदता दिखेगा तो SEC के चेर्मन को सैक करने की बात की थी डॉनल्ड ट्रम ने ये भी बात बोली थी कि वह अमेरिका के अंदर माइनिंग इंडस्ट्री को इतना बड़ा कर देगा कि आज के बाद जब भी कोई बिटकोईन फ्रेश बिटकोईन दुनिया में रिलीज होगा वह मेड अमेरिका होना चाहिए तो उसने इसको लेके भी बहुत बड़ी बात की थी और उसने यह भी बात की थी कि काफी सारी जो क्रिप्टो कंपनीज हैं चाहे वो इथेरियम है चाहे वो सुलाना है यह जो जितने भी एको सिस्टम है इसको वेप्तरी को बढ़ावा देगा अब आप यह देख सकते हो कि जितना भी टालेंट है जो अमेरिका चोड़ चोड़ के जा रहा था अमेरिका से एक्जिट कर रहा था वो टालेंट वापिस अमेरिका में आ सकता है तो यह बहुत बड़ी ख़बर है तो ओवराल अगर दिखा जाए तो डॉनल्ड ट्रम्प की कि जो एको सिस्टम में उसके लिए लोग बुलिश है लेकिन कि एक पर्टिकुलर एको सिस्टम की बात नहीं करी है वह बात जरूर है कि डॉनल्ड ट्रम्प ने पीछे एनफटी से लेके एक इनफट प्रोजेक्ट भी लांच किया था यह नो इधिरियम के उपर तो इधिर होगे तो क्रिप्टो एको सिस्टम को अब कोई थ्रेट फील नहीं होने वाला है अमेरिका के अंदर आप रेगुलिशन को भी क्लियर होते हुए देखोगे कि फटा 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 रेगुलेशन बनने वाली और यह बहुत बड़ी ख़बर है सिर्फ एक चीज़ को अगर आपको देखो तो दुख इस बात का होता है कि अमेरिका में इतना कुछ हो रहा है अमेरिका अलरी एक बहुत स्ट्रॉंग देश डालर की वज़े से और वह और ज्यादा स्ट्रॉंग हो जाएगा क्योंकि उसने इस गेम को पहले समझ लिया आप कि खुद की यूएस डीसी और यूएस डीटी जो स्टेबल कॉइंस है आज वो इतना यूएस ट्रेजरी होल्ड करती मतला अमेरिका की अमेरिका की कंपनीज है वो दोनों स्टेबल कॉइंस और वो यूएस की इतनी ट्रेजरी होल्ड करते हैं कि पूरी दुनिया में अगर ह चाहिना यूएस ट्रेजरीजरीज को डंप कर रहे हैं तो दूसरी तरफ उनी की कंपणी यूएस ट्रेजरीजरी को भाइज कर रहे हैं कृप्तो से अमेरिका को बहुत जादा स्ट्रेंथ मिल रही है तोगा सा दुख और निराशा इस बात की होती है कि इंडिया को इंस्टें से वह भाई करना अगर उसने शुरू कर दिया तो वहां की कंपनीज ने बिटकोइन को ताबड तोड़ अगर भाई करना शुरू कर दिया तो इसका इतना भारी प्राइस हो जाएगा कि फिर आप उसको इतने महेंगे प्राइस पर खरीदना शुरू करोगे अगर आपको समझ में आ भी गया कि विटकोइन को करीते हैं क्या फाइदा है आज अगर आपको जब समझ में आ रहा है कि अमेरिका का तिंग टैंक जो कि डॉनल्ड ट्रम के साथ और अब तो हजीब लगती है कि जब अमेरिका जैसा देश जो है उसको बिटकोइन को इंब्रेज कर रहे हैं आप यह कह सकते हों कि जो अमेरिका के लिए वह हमारे लिए सही नहीं है बिल्कुल तो फिर उस बात से फिर आप फिर आप फिर डॉलर को फॉरें एक्चेंज रिजर्व में क कि बात क्यों करते हैं डॉलर इंपॉर्टेंट है और अगर कल को वह स्ट्राटेजिक रिजर्व एसेट का दर्जा दे देता है तो उसके बाद हमें करना पड़ेगा वी कांट इग्नोर बिटकोइन फॉर लॉंग देखने वाली यह भी बात है कि आज अगर ऑपोजिशन मे सबसे एक सारा इलॉन मस्क था साथ एलॉन मस्क व Peng लर्ग मीडिया पेों और हर्ठ को सपोर्ट कर रहा था हमारे यहां तो opposition parties नहीं भी आज तक bitcoin को समयने के कोशिश नहीं कर रही है दुख इस बात का है कि एक powerful देश वो और ज़्यादा powerful हो जाएगा और bitcoin ने कोई US को strong बनाने के लिए नहीं बना था बात इत्ती सी कि तो open किताब है ना कोई भी समझ लेता और कोई भी इसको accept कर लेता इंडिया के पास एक opportunity थी अभी भी है और आगे भी रहेगी लेकिन आगे इस opportunity को grab करने के लिए बहुत खर्चा करना पड़ेगा यह एक historic day है आज का दिन आप अपने diary में अपनी किताब में नोट कर लीजे क्रिप्टो अब वो नहीं रहा जिस क्रिप्टो को आपने सुना था आज एक उसको legitimacy मिल गई आज जो साइफर पंक्स का जो ड्रीम ता जो साइफर पंक्स ने कुर्बानिया दी थी साइफर पंक् कि आज सतोशी नाका मों तो कभी कहीं अगर जिन्दा है किसी कोने में तो मुस्कुरा रहा होगा और देख रहा होगा कि यार जिस चीज की वज़ा से कितना थ्रेट सेना पड़ा साइफर पंक्स को आज उसी innovation ने अमेरिका का प्रेजिडेंट चूस किया उसी वैसे अमेरिक थानक के लिए बने रहें एक हाविंग साइकल से बाइसे धूसरी हाविंग साइकल तक हमेशा याद रखियाख कि बिटकॉइन बिटकोइन जब भी कोई नया बिटकोइन वा बना चुकर है बट I'm sure कि Bitcoin is definitely going to grow from here because हम सब जानते हैं कि Donald Trump office join करती कुछ ना कुछ ऐसी चीजे करेगा कि हर दिन आपको कुछ ना कुछ डेवलपन देखने को भी लेगी तो yeah what is your take I'm happy I'm sure you must be happy as well अगर आपको लगता है कि नहीं वाकि सब्सक्राइब करेगा ऐसी information को अपने लोगों के साथ शेर जरूर करेगा ठीक है ना चलिए विधिस थाट थैंक यू वेरी मच